नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है इकतीस मार्च, शुक्रवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। इस न्यूज़ बुलेटिन के प्रायोजक हैं Vini Vini cake and more. सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। राइट टू हेल्थ बिल पर तकरार जारी, डॉक्टर सात अप्रैल को निकालेंगे महारैली। भारतीय विदेश सेवा के प्रशिक्षु अधिकारियों की सीएम से मुलाकात। गहलोत की सत्ता उखाड़ने के लिए सीपी का नमो प्लान। हरियाणा में आज रात से टोल महंगा, बीस रुपए तक की होगी बढ़ोतरी। और अहमदाबाद से होगा आईपीएल 2023 का आगाज। और अब खबरें विस्तार से। राजस्थान में राइट टू हेल्थ बिल को लेकर विवाद लगातार बढ़ता जा रहा है। आंदोलनरत डॉक्टर्स ने शुक्रवार को प्रदेश कांग्रेस कमेटी अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा से मुलाकात की। इस दौरान डॉक्टर्स ने आरटीएच बिल को लेकर डोटासरा के सामने आपत्तियां रखी, जिस पर डोटासरा ने अधिकारियों से बातचीत के बाद ही कोई फैसला लेने की बात कही। वहीं अब डॉक्टर्स का प्रतिनिधिमंडल जयपुर से सीकर के लिए रवाना हो गया है। भारतीय विदेश सेवा के प्रशिक्षु अधिकारियों ने शुक्रवार को जयपुर में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत से शिष्टाचार भेंट की। मुख्यमंत्री ने उन्हें उज्जवल भविष्य की शुभकामना दी। सीएम ने कहा कि अधिकारी समाज के सभी वर्गों के कल्याण की भावना से कार्य करें। मुख्यमंत्री से मुलाकात करने वाले अधिकारियों में सुरभि गोयल, पूजा झा, अमित केट, भविष्य देसाई और भावेश चौधरी शामिल हुए। ये सभी अधिकारी राजस्थान में एक सप्ताह के प्रशिक्षण के लिए आए हुए हैं। राजस्थान में बीजेपी के नए प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी ने आगामी चुनाव को देखते हुए नई रणनीति बनाई है। विधानसभा चुनावों को जीतने के लिए बीजेपी नए वॉलंटियर की फौज मैदान में उतारने जा रही है। इन वॉलंटियर का नाम दिया गया है नमो वॉलंटियर। प्रदेश में 8000 नमो वॉलंटियर उतारे जा रहे हैं। ये वॉलंटियर प्रदेश के 11 लाख पन्ना प्रमुखों और 50,000 बूथ प्रभारियों के बीच की कड़ी होंगे। इन्हें समन्वय की जिम्मेदारी सौंपी गई है। पहले चरण में 1 से 13 अप्रैल तक नए नमो वॉलंटियर को फील्ड में उतारा जा रहा है। हरियाणा में भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण की ओर से लगाए गए तमाम टोल प्लाजा पर 1 अप्रैल यानी आज रात 12 बजे से टोल की नई दरें लागू हो जाएंगी। कई टोल प्लाजा पर पाँच रुपए से लेकर बीस रुपए तक की बढ़ोतरी की गई है। हालांकि राहत की बात यह है कि दिल्ली जयपुर हाईवे पर गुरुग्राम के खेड़की दौला स्थित टोल प्लाजा पर निजी वाहनों के लिए कोई बढ़ोतरी नहीं की गई है, जबकि कॉमर्शियल व्हीकल के टोल टैक्स में पाँच फीसदी की वृद्धि की गई है। अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में शुक्रवार से आईपीएल 2023 की शुरुआत होने जा रही है। आज शाम को गुजरात टाइटंस और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच ओपनिंग मैच होना है। मैच के सभी टिकट बिक चुके हैं। ऐसे में एक लाख पंद्रह हजार दर्शकों की क्षमता वाला स्टेडियम खचाखच भरा होगा। दोपहर तीन बजकर तीस मिनट से दर्शकों की स्टेडियम में एंट्री शुरू हो जाएगी। उद्घाटन समारोह में बॉलीवुड अभिनेत्री तमन्ना भाटिया, कैटरीना कैफ और गायक अरिजीत सिंह परफॉर्म करेंगे। चैत्र नवरात्र के साथ ही शुरू हुए हिंदू नववर्ष में इस बार अधिक मास के कारण तेरह महीने होंगे। वहीं अधिक मास के चलते श्रावण मास भी दो महीने का होगा और अमरनाथ यात्रा भी डेढ़ माह के स्थान पर करीब दो माह तक चलेगी।
एक अप्रैल से श्राइन बोर्ड की ओर से रजिस्ट्रेशन शुरू होने के बाद यात्री आवेदन कर सकेंगे। अधिक मास की अवधि 18 जुलाई से 16 अगस्त तक रहेगी। गत वर्ष अमरनाथ यात्रा के दौरान हुए भूस्खलन के कारण इस बार यात्रा अवधि में कई बदलाव देखने को मिलेंगे। पवित्र गुफा के आसपास भंडारे आदि की इजाजत इस बार नहीं होगी। राजसमंद जिले में कुंभलगढ़ को राष्ट्रीय उद्यान बनाए जाने के लिए अभी तक जमीन अवाप्ति की प्रक्रिया शुरू नहीं हो सकी है। स्थिति यह है कि राजसमंद जिले के अंतर्गत आने वाली जमीन की अवाप्ति के लिए कुंभलगढ़ एडीएम को भूमि अवाप्ति अधिकारी बनाया गया है, लेकिन पाली और उदयपुर में अभी तक इसमें कोई प्रगति नहीं हुई है। इसके कारण ये काम अटका हुआ है, जबकि सरकार ने इसके लिए छह करोड़ रुपए पहले ही जारी कर दिए हैं। राज्य सरकार की ओर से 20 नवंबर 2011 को कुंभलगढ़ राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था। इसकी सीमा राजसमंद, उदयपुर और पाली जिले में लगती है। इसके अंतर्गत आने वाली ग्रामीणों की जमीन अवाप्त कर डीएलसी दर पर मुआवजा दिया जाना है। देश भर के एयरपोर्ट पर छह महीने के लिए हवाई सेवाओं में समर शेड्यूल लागू हो चुका है। जयपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से लगातार बढ़ते हवाई यात्री भार के मद्देनजर कई नए शहर भी जुड़ रहे हैं। इस बीच समर शेड्यूल के मुताबिक पंतनगर, बरेली जैसे छोटे शहरों के लिए सीधी नई उड़ान शुरू हो चुकी है। एयरपोर्ट प्रबंधन के मुताबिक आगामी दिनों में विभिन्न एयरलाइन का रूट्स के लिए अतिरिक्त साप्ताहिक उड़ानों का संचालन शेड्यूल में सूचीबद्ध है। एयरपोर्ट प्रबंधन के मुताबिक जल्द से जल्द उड़ानों का संचालन अप्रैल मई में शुरू होने के पूरे आसार हैं। पुराने वाहनों से होने वाले प्रदूषण को कम करने के लिए राजस्थान सरकार ने 15 साल पुराने सरकारी वाहनों को प्रतिबंधित कर दिया है। ये आदेश 1 अप्रैल 2023 से प्रभावी हो जाएगा। दो दिन बाद 15 साल पुराने सरकारी वाहन सड़क पर नहीं चल पाएंगे। ऐसे सभी वाहनों का रजिस्ट्रेशन स्वतः निरस्त हो जाएगा। इस संबंध में केंद्रीय मोटर वाहन अधिनियम में संशोधन करके अधिसूचना सड़क परिवहन मंत्रालय की ओर से जारी की जा चुकी है। इस संशोधित अधिनियम के तहत जिन वाहनों का 1 अप्रैल से पूर्व रजिस्ट्रेशन रिन्यू करवा लिया गया है, सरकार का ये फैसला वर्तमान में केवल सरकारी वाहनों के लिए लिया गया है। टोंक जिले में कई स्थानों पर गुरुवार को बादल छाए रहे। वहीं शहर समेत कई इलाकों में कुछ देर बूंदाबांदी हुई। बूंदाबांदी से खेतों में कटी पड़ी और काटी जा रही गेहूं और चने की फसल खराब हो जाने की आशंका किसानों को सता रही है। जिला मुख्यालय पर सुबह से ठंडी हवा चलने से लोगों को गर्मी से राहत मिली। कृषि विभाग के मुताबिक जिले में इस बार चार लाख अट्ठाईस हजार हेक्टेयर में रबी की फसल की बुआई हुई है। कृषि विभाग के अनुसार अभी साठ प्रतिशत सरसों की फसल को तैयार कर लिया गया है। मौसम में बदलाव में फसल की कटाई रुक गई है। खेत में काट कर रखी गई फसल को भी नुकसान हुआ है। राजस्थान रोडवेज की लोकल बसों में महिला यात्री को किराए में 50 फीसदी छूट का लाभ bikaner जिले की सातों विधानसभा क्षेत्रों में पूर्णतः मिलना मुश्किल है। बसों और स्टाफ के अभाव में लोकल रूट्स पर बसें नहीं चलाई जा सकेंगी। यात्री भार वाले लूनकरणसर रूट पर रोडवेज की महज एक लोकल बस चल रही है, जो bikaner से लूनकरणसर, कालू व शेखसर चलती है। इसके अलावा कोई बस नहीं है। bikaner से लूनकरणसर के लिए शाम सवा चार बजे बाद कोई भी रोडवेज की बस नहीं है। ऐसे में ग्रामीणों को निजी बसों में सफर करना पड़ता है। निजी बस संचालक मनमर्जी से किराया वसूलते हैं।
जयपुर रेलवे लेवल वन में चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति देने के लिए रोजगार मेला लगाया जाएगा। पहले तो मेला 30-31 मार्च को लगाया जाना प्रस्तावित था, लेकिन अब अप्रैल में लगाया जाएगा। इसमें रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव चयनित अभ्यर्थियों को अपॉइंटमेंट लेटर दे सकते हैं। हालांकि अभी रेल मंत्री के आने की कोई आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है। यूनियन के मंडल अध्यक्ष के एस अहलावत और मंडल मंत्री मुकेश चतुर्वेदी ने बताया कि यूनियन के विरोध के बाद रेलवे पहले पुराने कर्मचारियों का तबादला करेगा, इसके बाद नए पैनल के कर्मचारियों को पोस्टिंग दी जाएगी। अजमेर के दो और केकड़ी के एक प्रमुख कारोबारी के 18 ठिकानों पर आयकर विभाग की रेड दूसरे दिन गुरुवार को भी जारी रही। तीनों कारोबारियों के ठिकानों से भारी मात्रा में ज्वेलरी और नकदी बरामद होना सामने आया है। आयकर विभाग को कारोबारियों के बैंक लॉकर्स की जानकारी मिली है। अंदेशा है कि लॉकर्स में काली कमाई जमा है। जयपुर, जोधपुर, उदयपुर, bikaner, कोटा, भरतपुर और अजमेर संभाग के विभिन्न जिलों से पहुंचे आयकर अफसर रेड की कार्रवाई में जुटे हैं। हथियारबंद पुलिसकर्मी तैनात हैं। जिला दुग्ध उत्पादक सहकारी संघ उदयपुर डेयरी अध्यक्ष का चुनाव 11 अप्रैल को होगा। इससे पहले 10 अप्रैल को समितियों के चुनाव और मतगणना होगी। सहकारी निर्वाचन प्राधिकरण जयपुर ने चुनाव कार्यक्रम घोषित कर दिया है। यहाँ संघ के चुनाव योग्य 312 समितियों में से बासठ हजार एक सौ चार काश्तकार जुड़े हैं। पहले इन समितियों के जरिए संघ के 12 संचालक मंडल सदस्यों का चुनाव होगा। ये संचालक मंडल सदस्य एक सदस्य को चेयरमैन चुनेंगे। खास बात यह है कि चेयरमैन पद पर 16 साल से काबिज भाजपा समर्थित गीता पटेल इस बार ये चुनाव नहीं लड़ पाएंगी। हालांकि गीता ने दावा किया है कि भले ही वो मैदान में नहीं उतरे, लेकिन उनका पैनल चुनाव लड़ेगा और जीतेगा। इस बार चैत्र नवरात्र पूर्ण होते ही रामनवमी की मध्य रात्रि को गुरु का तारा पश्चिम दिशा में अस्त हो गया। इससे मांगलिक कार्य पर विराम लग गया। चित्तौड़गढ़ के ज्योतिष एवं वास्तुविदों ने बताया कि चैत्र शुक्ल नवमी की मध्य रात्रि दो बजकर इक्यावन मिनट से गुरु का तारा पश्चिम दिशा में अस्त होने जा रहा है। ये वैशाख शुक्ल अष्टमी शुक्रवार 28 अप्रैल को मध्याह्न बारह बजकर छप्पन मिनट पर गुरु का तारा पूर्व दिशा में उदय होगा। इससे अबूझ मुहूर्त आखातीज को छोड़कर इस अवधि में मांगलिक कार्यों पर विराम रहेगा। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगी कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।